हेलो दोस्तों आप सभी का इस विडियो में स्वागत है आज इस विडियो में हम लंब वृत्तिय बेलन के प्रिष्ठिय क्षेत्रफल सर्फिस एरिया ओफ राइट सर्कुलर सिलेंडर का अध्ययन करेंगे दोस्तों क्या आप जानते हैं कि लंब वृत्तिय बेलन आकार राइट सर्कुलर सिलेंडर क्या होते हैं ऐसे बेलन जिनके आधार वृत्ताकार हो और जिनका वक्रिय भाग उसके आधार पर लंब पेंडिकिलर हो लंब वृत्तिय बेलन राइट सर्कुलर सिलेंडर कहलाते हैं आईए इस विडियो में हम इसके बारे में और जाने फॉमस तुम्हारे घर में तो बहुत अच्छी खुश्बू आ रही है मा ने अगरबत्ती का विवसाय शुरू किया है मैं उन्हें अगरबत्तियों को कागस के लंब वृत्तिय बेलानाकार पैकेट में पैक करने में मदद कर रहा हूँ लेकिन ये लंब वृत्तिय बेलानाकार कैसे है अगर्बत्ती का पैकेट एक ऐसा बेलन सिलिंडर है जिसका आधार वृत्तिय है और वक्रिय भाग इसके आधार पर लंब है इसलिए ये एक लंब वृत्तिय बेलन राइट सकिलर सिलिंडर है लेकिन मानस मेरी एक उलजन है मैं ये अनुमान नहीं लगा पा रहा हूँ कि एक पैकेट बनाने के लिए मुझे कितने कागस की आवशक्ता होगी ये तो बहुत सरल है इसका उत्तर हम गणित के द्वारा ग्याद कर सकते हैं अच्छा इसका मतलब ये गणित का समय है देखो थॉमस तुम्हें जो बेलानाकार अगरबत्ती के पैकेट बनाने हैं उन्हें बनाने के लिए इस्तमाल होने वाला कागस उसकी सभी सतहों के लिए इस्तमाल होगा इसका मतलब बेलानाकार पैकेट बनाने के लिए इस्तमाल हो रहा कागस उसके कुल प्रिष्ठिय क्षेत्रफल टोटल सर्फिस एरिया के बराबर होगा मानस हमने पिछली कक्षा में बेलन के प्रिष्ठिय क्षेत्रफल का अदेयन किया था एक आर त्रिज्या और ह उचाई वाले बेलन के कुल प्रिष्ठिय क्षेत्रफल टोटल सर्फिस एरिया ओफ सिलिंडर को दो पाई आर गुणा आर और ह का योग इस सूत्र से ग्याद किया जा सकता है और बेलन के वक्र प्रिष्ठिय क्षेत्रफल कर्व सर्फिस एरिया ओफ सिलिंडर को ग्याद करने के लिए हम दो पाई आर और एच का गुणन फल ढुणेंगे थॉमस तुम्हारे हर बेलनाकार पैकेट की उंचाई और उसके आधार की त्रिज्या कितनी होगी हर पैकेट की उंचाई 12.5 सेंटीमीटर और आधार की त्रिज्या 1.5 सेंटीमीटर होगी फिर चलो अब हम जल्दी से बेलन के कुल प्रिष्ठियक शेत्रफल के सूत्र में तुम्हारे बेलानाकार पैकेट की उंचाई 12.5 cm और उसके आधार की त्रिज्या 1.5 cm को लिखकर इस तरह से हल कर ले देखो मानस क्योंकि मेरे बेलानाकार पैकेट को बनाने में इस्तमाल हो रहा कागस उसके कुल प्रिष्ठियक शेत्रफल के बराबर है मुझे एक बेलानाकार पैकेट बनाने के लिए 132 वर्ग सेंटीमीटर कागस की आवश्चकता होगी शबाश तॉमस चलो अब हम अपनी दुनिया में लोट चले मैं तुम्हारे ये पैकेट बनाने में मदद करूँगा दोनों दोस्तों ने मिलकर बेलानाकार अगरबत्ती के पैकेट बना लिये और उनमें अगरबत्तियों को पैक कर लिया इस विडियो में हमने लंब वृत्तिय बेलन के पिश्ठिय क्षेत्रफल सर्फिस एरिया ओफ राइट सर्कुलर सिलेंडर का अध्ययन किया अगले विडियो में हम इस पर आधारित कुछ दिल्चस्प उदाहरन देखेंगे